शुप्रवाद बच्चों, संस्कृत में आज हम दूसरा पार्ट पढ़ेंगे, इसका नाम है वित्य पार्ट अहां, बिलस्य वारीना गदापी में शृता, ठीक है, तो ये पार्ट जो ये पंच तंत्र से लिया गया है, उसमें से एक खंड है, उसी खंड में से चोटी सी छी आगया है, ठीक है, बिलस्य वारीना य यहां पर हिव जेख ही विया गया है, ठीक है, तो इसमें इस में ये बतायाए रोए कि कस्मिन चीतवने खंड करह नाम सीह स्थिप्र क्रतिवसट्वी स्व, यानि एक बार क्या होता है, एक जंगल में खंखर दिया है यां पर, ख यानि कभी इधर भूंगते हुए भूख से पीडितु से कुछ भी भोजन प्राप्त नहीं होता था तो बहुत वह भूखा था इस वज़े से उसे कहीं पर भूजन नहीं मिल पा रहा था तो वह भूख के मारे इधर उदर घूमने लगा उसके आगे ततह सूर्यास्त समय अंगे का महती गुरुहां दृष्टवां सह अचिंतने अतह तब सूर्यास्त के समय एक बड़ी गुफा देखकर उसने सोचा बड़ी गुफा की वर वह देखता है और क्या कहता है और वह सोचता है नूना मेतायाम गुफायाम रात्रो कोपी जीव आगच्छती अतह अत्रेव नी गुडव भुत्वा त्रिष्टामी इती यानि तब सूर्यास्त के समय एक बड़ी गुफा देखकर वह सोचता है क्या सोचता है निश्य ही इस गुफा में रात में कोई जीव आता है इसलिए यही छिपकर बैढ़ जाता हूं तो यह उसकी तरगीती कि निश्य ही जब अंदेरा हो जाता है तो कोई न कोई जीव यह इस गूफा में आयेगा ही, इसी लिए बहतर होगा कि मैं इसी गूफा में बैड़ जाता हूँ, शिकार मैं तुरंत ही मिल जाएगा, ठीक है, आगे, एतसमीन अंतरे गुनाया स्वामी दग्दी पूच अह नामा श्रूंगाल समाग अच्छत, तभी, तभी क्या होता है, इसी और थिए गूफा का एक स्वामी दग्दी पूच नाम हने गीधड आ गया, उस गीधड का नाम क्या दिया गया है, दग्दी पूच करके दिया गया है, श्रूंगाला यानि गीधड आ जाता है वांपे, सल्च यावत पश्यत की या, तावत सी हम्फा愛 पदति हो, गुहाया प्रविष्णा अधृष्यते, यानि जहां तक देखता है, वहां तक शेर के पैरों के निशान गुफा में प्रवेश करते हैं, और बाहर महीं है. तो वो क्या देखता है गीधर की उस गुफा में जो सीह था उसके जो पैरों के निशांत्री वो अंदर तक गये हैं लेकिन बाहर आते हुए दिखाई मैं ही दिये तो गीधर तो बड़ा चालाग होता है जानवर ठीके तो वो सोच रहा है अगे यानि गीधर सोचता है अहो विन्नस्टोल सी महा यानि इसका अथे कि ऐसा सोचकर वो खड़े होकर आवास करना शुरू कर देता है तो अपने क्या करू वो कहता है लोना मश्मील पिले सी है अस्तिती तरकयामी ततकीन करवानी यानि वो कहता है कि गीधर ने सोचा अरे मैं तो मर गया मिश्ची इस गुफा में शेर है ऐसा मैं सोचता हूँ तो मैं क्या करूँ ऐसा सोचकर दूर खड़े होकर आवास करना शुरू कर देता है वह यह वंचि कर देता है जो रोजें हे बिल, हे बिल, भो बिल, भोवल, यानि हे बिल, हे बिल, कीमील, समररशी वो कहता है कि या मैं तुम्हार से थ्ली, कृतोष दीत, यदाहम ब्रहध, प्रत्या गभिश्या हूमी तदंस आवम, माम कर लूए ओ साह किया कि जब मैं वाहत से वापस आऊंगा तब तुम मुझे बुलाओगे। यदि तुम मुझे नहीं बुलाती तो मैं दूसरे बिल में चला जाऊंगा। तो यह गीड़ की चाले। करता है कि अगर तुम मुझे नहीं बुलाओगी तो मैं अंदर नहीं आऊंगा। आगे, एता एच्छी तुरा सीह अच्छिंतनेत, इसके बाद यहां सुनकर शेते सोचता, नून मेशा गुरुह स्वामी न यदा समाहन करोती, मिश्चे यह गुफा स्वामी को सदा बुलाती है, परन्तु मेरे डर से कुछ नहीं बोलती, परन्तु मत भयातना किंचित वदती लेकिन मेरे भय से कुछ नहीं बोलती, शायद यह जो गुफा है यहां बोलती है, अपनी स्वामी का सुनती है, अर्त्वा साधितों उच्छते, अर्त्वा यह ठीक ही कहते हैं, तो यहां पर श्लोक दिया हुआ है, तो श्लोक का क्या आत है, भय संत्रस्त मनसां, हस्त पाद क्रिया है, प्रवत्त्ते लवानी च, वेपुष्च चादी को भवेत, यानि भय से डरे हुए मन वाले लोगों के हाथ, पैर की क्रियाएं, और वानी ठीक से काम नहीं कर पाती, और गबराहट अधिक होती है, तो भय से जो डरे हुए रहते हैं लोग, उनके हाथ पैर क्रिय नहीं होती, आगे, तदा हम अस्या आहन करो मी, भय से डरे हुए मन वाले लोगों के हाथ, पैर नहीं कापते, उसके आगे रहते, तो मैं इसको फुकारता हूँ, तदा स्या आहन करो मी, तो मैं इसको फुकारता हूँ, कौन कह रहा है है, सिहा कह रहा है, एवं सहा बिले प् इस प्रकार वह बिल में प्रवेश करके मेरा बोजन बनेगा। इत्यां विचार्यास यह सहस्या शुंकायस अहान मन करो तहूं। इस प्रकार विचार करके शेन में अचानक घीधर को कुकारा। और आगे। इस प्रकार विचार करके शेन में अचानक घीधर को कुकारा। शेन की जो से गर्जन की प्रतिध्वनी से महा गुफा जो से घीधर को कुकारती है। इस प्रकार दूसरे पशुमी भैवी हो गए। घीधर ने वहां से दूर भागते हैं यह पढ़ा। जो आने वाले दुख का उपाय करता है वो शोभा पाता है और जो आने वाले दुख का उपाय नहीं करता है वो दुखी ही होता है तो यहां वन में रेल हुए मेरा बुडाबा आ गया है परन्तु मैंने कभी मिल्की वाणी नहीं सुनी तो यह से ही कह रहा है öffentlich oh कि जब दुख आता है तो उसका उपाय में सोचना चाहिए, तो तभी वो शोबा देता है, लेकिन अगर दुख आ रहा है, उनलों कुछ सोच नहीं रहे, उपाय नहीं कर रहे, तो यह शोबा नहीं देता, तो यहां वन में रहते हुए मेरा गुड़ापा आ गया है, तो यहां कह रहा है, तो आपको समझ में आ गया कि यह सीहर तो बढ़ा ही बेवकूफ तरकीम की इधर तो चालाग जंवर उसे किस तरह तरकीम की और वहां से भाग गया, और वहां जो सीहर था वो बेवकूफ नहीं बना रहा, तो इसके जो नोट्स है, मैं आपको लिखके बेज दू लोरी जो है महां बस सब पढ़िए इसको, ठीके चल रहा है, थैंक यू